दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बॉडी में कैल्शियम की कमी को कैसे पहचानें और इसकी भरपाई कैसे करें, कौन सा खाना खाएँ जिससे कैल्शियम की कमी ना हो और किसको किसको कितनी कैल्शियम की ज़रूरत होती है। तो वीडियो को ज़्यादा लंबा ना करते हुए चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, जब हमारे शरीर में कैल्शियम की कमी होती है तो हमारी हड्डियाँ कमज़ोर होने लगती हैं, जिससे कि हमें जल्दी से थकान लगने लगता है, कमर में दर्द होने लगता है, हाथ पैरों में दर्द होता है, झुंझुनाहट रहती है और गर्दन में भी दर्द हो सकती है और इससे मांसपेशियाँ भी कमज़ोर होने लगती हैं, जिससे आपको ऐंठन और थकान महसूस होता है और काम करने में कम मन लगता है। दांत कमज़ोर होने लगते हैं, यादाश्त कमज़ोर होने लगती है और खून में क्लॉटिंग होने लगता है। क्लॉटिंग से दोस्तों ब्रेन हेमरेज भी हो सकता है। तो और हमारी हड्डियाँ और दांत निन्यानवे प्रतिशत कैल्शियम के बने होते हैं और अगर कैल्शियम की कमी होती है तो सबसे पहले हमारी हड्डियाँ और दांत कमज़ोर होने लगते हैं, जिससे कि हमें ज़्यादा परेशानी उठानी पड़ सकती है। अक्सर जो महिलाएँ बच्चों को दूध पिलाती हैं और 40 के पार वाली महिलाओं को कैल्शियम की ज़्यादा कमी पाई जाती है, इसलिए ऐसे लोगों को अपने खान पान में कैल्शियम रिच फूड शामिल करना चाहिए। उम्र के हिसाब से हमारे शरीर में कैल्शियम की अलग-अलग ज़रूरत होती है। जैसे एक एक से तीन साल के बच्चों को रोज़ाना 700 सौ एम जी कैल्शियम की ज़रूरत होती है और चार से आठ साल तक के बच्चों को एक हज़ार एम जी की ज़रूरत होती है। और अगर बात करें नौ से अट्ठारह साल तक के बच्चों की तो उनको तेरह सौ एम जी कैल्शियम की ज़रूरत होती है और 18 से 40 साल तक के लोगों को रोज़ाना एक हज़ार एम जी कैल्शियम की ज़रूरत होती है। और अगर बात करें बच्चों को दूध पिलाने वाली महिलाओं के बारे में तो उनको तेरह सौ एम जी कैल्शियम की ज़रूरत रोज़ाना होती है। तो इसका मतलब अगर ब्रेस्ट फीडिंग महिलाएँ तेरह सौ एम जी कैल्शियम की खुराक रोज़ लेती रहें, जिससे कि उनका और उनके बच्चे पे कैल्शियम की कमी का असर ना पड़े। कैल्शियम की कमी को दूर करने के लिए आप चाहे तो कैल्शियम के टैबलेट्स या सिरप भी पी सकते हैं या फिर ऐसा खाना खाएं जिसमें कैल्शियम ज़्यादा हो, जैसे कि फल और सब्जियां। जो कैल्शियम वाली चीज़ें हैं जैसे कि फल और सब्जियां, इसके बारे में आगे चर्चा करते हैं।
तो कैल्शियम की जो कमी दूर करने वाले फूड हैं उसमें आप शामिल कर सकते हैं अपने खाने में दूध, दही, ब्रोकली, टोफू, तिल के लड्डू, बादाम, राजमा, बीन्स, हरी पत्तेदार सब्जियां, अमरूद, अनार वगैरह आप शामिल कर सकते हैं। अगर आप नॉनवेज खाना चाहते हैं तो आप इसमें चिकन, फिश भी शामिल और एग शामिल कर सकते हैं। कैल्शियम के साथ साथ हमें विटामिन डी की भी ज़रूरत होती है। विटामिन डी की वजह से ही कैल्शियम शरीर में एब्जॉर्ब होता है, यानी कि अगर हमें विटामिन डी की भी कमी है तो भी अगर हम कैल्शियम खाते हैं तो कैल्शियम हमें हमारे शरीर में सोख नहीं पाएगा। तो कैल्शियम के साथ साथ विटामिन डी को भी लेना ज़रूरत है। विटामिन डी वैसे दोस्तों हमें धूप से ही मिल जाता है, ये नेचुरल सोर्स है, इसमें ज़्यादा कोई परेशानी की बात होती नहीं है। अक्सर लोगों में विटामिन डी की कमी नहीं पड़ती है। वैसे आप अगर 30 मिनट तक धूप रोज़ाना लेते हैं तो आपको विटामिन डी की कमी नहीं हो सकती है। तो दोस्तों इस वीडियो में हमने बात की कैल्शियम की कमी के बारे में और कैल्शियम की कमी को कैसे पहचानें और कैसे कैल्शियम की कमी को पूरा करें और किन लोगों को कितनी ज़रूरतें होती हैं कैल्शियम की। दोस्तों वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए ताकि आगे का वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे।